नमस्कार गुजरात के गवणर स्री आचारिय देवरत जी ग्रह और सहकारिय मत्ना मंत्री स्री अमीद भाई शा केंद्रिय क्रिश्ची और किषान कल्यान मंत्री नरेंदर सी तोमर जी गुजरात के मुख्यमंत्री स्री पुपेंद्र भाई पटेल जी उत्तप देश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाद जी अन्य सभी महानुभाव देश के कौने कौने से हजारों की संख्या में जुड़े मेरे किसान भाई और बहनों देश के क्रिसी सेक्टर खेती किसानी के लिए आज का दिवस बहुती महत्पपून है मैंने देश भर के किसान सात्यों से आगर किया था कि नेच्रल फार्मिंग के नेशनल कॉंक्लेव से जरूर जुड़े और जैसा अभी क्रिशी मंत्री तोमर जी ने बताया करीब करीब आठ करोर किसान टेक्नॉलोजी के माद्यम से देश के हर कोने से हमारे साथ जुड़े हुए है मैं सभी किसान भाई बहनों का स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ मैं आचारिय देवरत जी का भी रिदय से अभिनंदन करता हूँ मैं बहुत ध्यान से एक विद्यार्थी की तरह आज मैं उनकी बाते सुन रहा था मैं स्वैम तो किसान नहीं हूँ लेकिन बहुत आसानी से मैं समझ पा रहा था कि प्राकृति क्रिसी के लिए क्या चाहिए क्या करना है बहुती सरल सब्दों में उन्होंने समझाया है और मुझे पक्का विश्वास है आज का उनका ये बारदर्शन और मैं जान बुचकर आज पूरा समय उनको सुन लेक लिए बैठा था क्योंकि मुझे मालूम था कि उन्होंने जो सिद्धी प्राप्त की है प्रयोग सफलता प्रयोग आगे बढ़ाए है हमारे देश के किसान भी उनके फाइदे किस बात को कभी भी कम नहीं आकेंगे कभी भी भूलेंगे नहीं साथियों ये कॉंक्लेव गुजरात में भले हो रहा है लेकिन इसका दाइरा इसका प्रभाव पूरे भारत के लिए हैं भारत के हर किसान के लिए हैं एगरी कल्चर के अलग-अलग आयाम हो फूर्ड प्रोसेसिंग हो नेचरल फार्मिंग हो ये विशए हैं 21 सदी में भारतिय कर्षी का काया कल्प करने में बहुत मदद करेंगे इस कॉंक्लेव के दौरान यहां हजारो करो रुपिय के समझोते उसकी भी चर्चा हुई उसका भी कुछ प्रगति हुई हैं इन में भी इथेनोल, और्गनिक फार्मिंग और फूर्ड प्रोसेसिंग को लेकर जो उत्सा दिखा हैं नई संभावनाओं को विस्तार देता है मुझे इस बात का भी संतोस है कि गुजरात में हमने टेक्नोलोजी और नेच्रल फार्मिंग में तालमेल के जो प्रयोग किये थे वो पूरे देश को दिशा दिखा रहे हैं मैं फिर एक बार गुजरात के गवर्णर अचारे देवरजी का विशेश आभाय व्यक्त करना चाहता हूँ जिनोंने देश के किसानों को नेच्रल फार्मिंग के बारे में इतना सरल शब्दों में स्वव अनुभव की बातों के द्वारा बड़े विस्तार से समझाया है साथियों आज़ादी के अमरित महत्सों में आज समय अतीत के अवलोकन का उनके अनुभवों से सीख लेकर नए मार्ग बनाने का भी है आज़ादी के बात के दशकों में जिस तरह देश में खेती हुई जिस दिशा में बड़ी वो हम सबने बहुत बारी के से देखा है अब आज़ादी के सोवे वर्स तक का जो हमारा सफर है आने वाले पचीश साव का जो सफर है वो नई आवशक्ताओं नई चुनवतियों के अनुसार अपनी खेती को ढालने का है बीते छे साथ साल में बीज से लेकर माजार तक किसान की आई को बढ़ाने के लिए एक के बाद एक अनेक कदम उठाए गए हैं मिट्टी की जाँच से लेकर सेकडो नए बीज तयार करने तक पी-एम किसान सम्मान निधी से लेकर लागत का डेड़ गुणा MSP करने तक सींचाई के ससक्त नेटवर्क से लेकर किसान रेल तक अनेक कदम उठाए हैं और सिमान तोमर जी ने इसका कुछ जिक्र भी अपने भाशन में किया है खेती के साथ साथ पशुपालन, मदुमख्य पालन, मच्से पालन और सावर उर्जा बायो फ्यूल जैसे आएके अनेक वहिकल्पिक साथनों से किसानों को निरंतर जोड़ा जा रहा है गावों में भंडारन, कोल्ड चेन और फूट प्रसेसिंग को बल देने के लिए लाखों करोड रुपिय का प्रावधान किया है ये तमाम प्रयास किसान को समसाधन दे रहे हैं, किसान को उसकी पसंद का विकल्प दे रहे हैं लेकिन इन सब के साथ एक महत्वपूर्ण प्रश्टन हमारे सामने है जब मिट्टी ही जवाब दे, जब मिट्टी ही जवाब दे जाएगी, तब क्या होगा जब मोसम ही साथ नहीं देगा, जब दर्ती माता के गर्ब में पानी सिमित्र है जाएगा, तब क्या होगा आज दुनिया भर में खेती को इन चुनोतियों से दोचार होना पड़ रहा है यह सही है कि केमिकल और फर्टिलाइजर ने हरीत करांते में एहम रोल निभाया है लेकिन ये भी उतना ही सचा है कि हमें इसके विकल्पों पर भी साथ ही साथ काम करते रहना होगा और अधिक ध्यान देना होगा खेती में उप्योग होने वाले किटन आशक और केमिकल फर्टिलाइजर हमें बड़ी मात्रा में इंपोर्ट करना पड़ता है बाहर से दुनिया के देशों से अर्बों खर्बों रुप्या खर्च करके लाना पड़ता है इस बज़े से खेती की लागत भी बढ़ती है किसान का खर्च बढ़ता है और गरीब की रसोई भी महंगी होती है ये समस्या किसानों और सभी देशवास्यों की सहथ से जुड़ी हुई भी है इसलिए सतर्क रहने की आवशक्ता है जागरुक रहने की आवशक्ता है साथियों गुजरात में कहावफ है हर घर में बुली जाती है पाणी आवे तो पहला पाल बांदो पाणी पहला पाल बांदो है आपना ते बन दज कहता हो इसे इसका ताथपर है ये कि इलाज से पहले परहेज बैतर इससे पहले की खेती से जुड़ी समस्याएं भी विक्राल हो जाए उससे पहले बड़े कदम उठाने का ये सही समय है हमें अपनी खेती को केमेस्ट्री की लेब से निकाल कर नेचर याने प्रकृती की प्रयोग साला से जोड़ना ही होगा जब मैं प्रकृती की प्रयोग साला की बात करता हूँ तो ये पूरी तरह से विज्ञान आधारिती है ये कैसे होता है इसके बारे में अभी आचारिय देवरद जी ने विस्तार से बताया भी है हमने एक छोटी सी फिल्म में भी देखा है और जैसे उन्होंने कहा उनकी किताब प्राप्त करकर के भी यूटूब पर आचारिय देवरद जी के नाम से डूंडेंगे तो उनके भाशन भी मिल जाएंगे, जो ताकत खाद में है, फर्टिलाइजर में है, वो बीच, वो तत्व प्रकृती में भी मौजूद है, हमें बस उन जिवानों की मात्रा धर्ती में बढ़ानी है, जो उसकी उपजाव शक्ति इसको बढ़ाना है, कई एक्सपर्स कहते हैं कि इसमें देशी गायों की भी एहम भूमिका है, जानकार कहते हैं कि गोबर हो, गोमुत्र हो, इससे आप ऐसा समाधान तैयार कर सकते हैं, जो फसल की रक्षा भी करेगा और उर्वरा शक्ति को भी बढ़ाएगा, बीज से लेकर मिट्टी तक सबका इलाज आप प्राकृतिक तरीके से कर सकते हैं, इस खेती में ना तो खाद पर खर्च कमना है, ना किट नाशक पर, इसमें सिंचाई की आवशक्ता भी कम होती हैं, और बाढ़ सुखे से निपटने में भी ये सक्षम होती हैं, चाहे कम सिंचाई वाली जमीन हो, या फिर अधिक पाने वाली भूमी, प्राकृतिक खेती से किसान, साल में कई फसले ले सकता है, यही नहीं, जो गेहूं, धान, दाल या जो भी खेत से कचरा निकलता है, जो पराली निकलती है, उसका भी इसमें सदुप्यों किया जाता है, यानि कम लागत, ज्यादा मुनाफ़ा, यही तो प्राकृतिक खेती हैं, साथियों, आज दुनिया जितना आधुनिक हो रही हैं, उतना ही बैक टू बेजिक की और बढ़ रही हैं, इस बैक टू बेजिक का मटलब क्या है, इसका मटलब है अपनी जड़ों से जुड़ना, इस बात को आप सब किसान साथियों से बहतर कौन समझता है, हम जितना जड़ों को सीचते हैं, उतना ही पवधे का विकास होता है, भारत तो एक क्रिशी प्रधान देश हैं, खेती किसाने की इद गिद ही हमारा समाज विक्सित हुआ है, परमपराएं पोशित हुई हैं, पर्वत त्योहार बने हैं, यहां देश के कोने कोने से किसान साथि जुड़े हैं, आप मुझे बताईए, आपके इलाइका का खान पान, रहन सहन, त्योहार परमपराएं, कुछ भी ऐसा, जिस पर हमारी खेती का फसलों का प्रभावन न हो, कुछ भी नहीं है, जब हमारी सब्वेता किसानी के साथ इतना फली फुली है, तो कुछी को लेकर हमारा ज्ञान विज्ञान को कितना समृद्ध रहा होगा, कितना वैज्ञानिक रहा होगा, इसलिए भाव्यों भेनों, आज जब दुनिया और्गेनिक की बात करती है, नेचर्रेल की बात करती है, आज जब बैक टू बेजिक की बात होती है, तो उसकी जड़े बारत से जुड़ती दिखाई पड़ती हैं, साथियों, यहाँ पर क्रिशी से जुड़े कई विद्वान लोग उपस्तित हैं, जिन्होंने इस विशे पर व्यापक शोद किया है, आप लोग जानते ही हैं, हमारे यहां रिगवेद और अथर्ववेद से लेकर, हमारे पुरानों तक, क्रिशी, पाराशर और काश्यपिय क्रिशी, सुक्त जैसे प्रातीन ग्रंथोंक तक, और दक्षिन में तमिल लाड़ु के संत तिरुवल लुवर जी से लेकर, उत्तर में कुरुशक कभी घाग तक, हमारी क्रिशी पर कितनी बारिकियों से शोद हुआ है, जैसे एक स्लोग है, गोहित हा, छेत्र गामी च, काल जो बीज तत परह, कालग्यों बीज तत परह, वितंद्रह सर्वशाश्चाज्य, कुरुशे को न अवसी दती, अर्थात, जो गोधन का, पशुधन का हित जानता हो, मौसम समय के बारे में जानता हो, बीज के बारे में जानकारी रखता हो, और आलस न करता हो, ऐसा किसान कभी परेश्थान नहीं हो सकता, गरीब नहीं हो सकता, ये एक स्लोक, नेचुरल फार्मिंग का सुत्र भी है, और नेचुरल फार्मिंग की ताकत भी बताता है, इसमें जितनी भी सौसाधनों का जिक्र है, सारे प्राकृतिक रूप से उफलब्द हैं इसी तरह कैसे मिट्टी को उर्वरा बनाएं कब कौन सी फसल में पानी लगाएं कैसे पानी बचाएं इसके कितने ही सुत्र दिये गएं एक और बड़ा प्रचिलित लोग हैं नैरुत्यार्त ही धान्याना जलम भादरे विमोचायते मुलम मात्रतों संस्थाप्य कार्य जट मोक्षन यानि फसल को बिमारी से बचा कर पुष्च करने के लिए भादों के महने में पानी को निकाल देना चाहिए केवल जड़ों के लिए ही पानी खेत में रहना चाहिए इसी तरह कभी गागने भी लिखा है गेहू बाहें चना दलाएं धान गाहें मक्का निराएं उख कछाएं यानि खुब वहां करने से गेहूं खांटने से चरां बार बार पानी मिलने से धान निराने से मक्का और पानी में छोड़कर बाद में गंगा बोने से उसकी फसल अच्छी होती है आप कलपना कर सकते हैं करीब करीब दो हजार वर्ष पुर्व तमिल नाडु में संत तिरुवल्ड वर्जे ने भी खेती से जुड़े कितने ही सुतर दिये से उन्होंने कहा था तोड़ी पुड़ी कच्छचा उनक्किन पिडी थेरुवं बेन्लादू सालब पडूम् अर्थात इप दे लाइंड इस द्राइड तो एथ तो रिडूर वन आउंस अप अर्थ तो पॉर्टर इट विल ग्रो प्लेंटी फुली इवन विदाउट ए हैंफुल आप मैन्योर् साथियों कृसी से जुड़े हमारे इस प्राचिन ज्यान को हमें न सिर्फ फिर से सिखने की जरूत है बल्कि उसे आदुनिक समय के हिसाब में तराशने की भी जरूत है इस दिशा में हमें नए सिर्फ से सोथ करने होंगे प्राचिन ज्यान को आदुनिक विज्ञानी फ्रेम में डालना होगा इस दिशा में हमारे ICAR जैसे समस्तानों की कुशी विज्यान केंद्रों कुशी विश्म विद्यालायों की भूमी का बहुत बड़ी हो सकती है हमें जानकारियों को केवल रिसर्च पेपर्स और थेरिस तक ही सिमित नहीं रखना है हमें उसे एक प्रैक्टिकल सक्सेस से बदला होगा लेब टू लेंड यही हमारी आत्रा होगी इसकी सुरुआद भी हमारे एस संस्तान कर सकते हैं आप यह संकर्प ले सकते हैं कि आप नेचरल फार्मिंग को प्राकृतिक खेती को जादा से जादा किसानों तक ले जाएंगे आप जब यह करके दिखाएंगे कि यह सफलता के साथ संभव है तो सामान्यमानवी भी इससे जल्द से जल्द जुड़ेंगे साथियो नया सिखने के साथ हमें उन गलतियों को भुलाना भी होगा पड़ेगा जो खेती के तौर तरीकों में आ गई हैं जानकार ये बताते हैं कि खेत में आग लगाने से दर्ती अपनी उपजाओ शमता खोती जाती हैं हम देखते हैं कि जिस प्रकार मिटी को और ये बात समझने जैसी है जिस प्रकार मिटी को जब तपाया जाता है तो वो इट का रूप ले लेती है और वो इंट इतनी मजबुद बन जाती है कि बीमारत बन जाती है लेकिन फसल के अवश्रसों को जलाने की हमारी यहां परंपराजी पड़ गई है पता है कि मिट्टी तपती है तो इंट बन जाती है फिर भी हम मिट्टी तपाते रहते हैं इसी तरह एक ब्रह्म ये भी पैदा हो गया है कि बीना केमिकल के फसल अच्छी होगी नहीं, जब कि सच्चाई इसके बिलकुल उलट है, पहले केमिकल नहीं होते थे, लेकिन फसल अच्छी होती थी, मानव ताके विकास का इतिहास इसका साक्षी है, तमाम चुनवतियों के बावजूद कृशी यूग में मानवता सबसे तेजी से फली फुली आगे बड़ी, क्योंकि तब सही तरीके से प्राकृतिक खेती की जाती थी, लगातार लोग सीखते थे, आज अउद्योगी की यूग में, तो हमारे पास टेकनोलोजी की ताकत है, कितने सादर है, मौसम की भी जानकारी है, अब तो हम किसान मिलकर के एक नया इतिहात बना सकते हैं, दुनिया जो ग्लोबल वार्मिंग को लेकर के परिशान है, उसका रास्ता खोजने में भारत का किसान अपनी परंप्रागत ज्ञान के द्वारा उपाई दे सकता है, हम मिलकर के कुछ कर सकते हैं, भाई और भेनों, नेचुरल फार्मिंग से, जिने सबसे अधिक फायदा होगा, वो है हमारे देश के असी प्रतिशत छोटे किसा, वो छोटे किसाम जिन के पास दो हेक्टर से भी कम भूमी है, इन में से अधिकाँ उस किसानों का काफी खर्च केमिकल फर्टिलाजर पर होता है, अगर वो प्राकृतिक खेती के तरफ मुड़े गिये, तो उनकी स्थिती और बहतर होगी, भाई और भेनों, प्राकृतिक खेती पर गांधी जी की कही ये बात बिलकुल सटिक बढ़ती है, जहां सोशन होगा, वहां पोशन नहीं होगा, गांधी जी कहते थे कि मिट्टी को अलटना, पटलना, भूल जाना, खेत की गुड़ाई भूल जाना, एक तरह से खुद को भूल जाने की तरह है, मुझे संतोष है कि बीते कुछ सालों में, देश के अनेक राज्यों में, इसे सुधार आ रहा है, हाल के वर्षों में हजारों किसान प्राकृतिक खेती को अपना चुके हैं, इन में से कईतों स्टार्ट अप्स हैं, नवजवानों के हैं, केंद्र सरकार द्वारा सुरू की गई प्रंप्रागत, कृष्ची विकास योजना से भी उन्हें लाब मिला है, इसमें किसानों को प्रश्रिक्षन भी दिया जा रहा है, और इस खेती के तरफ बढ़ने के लिए मदद भी की जा रही है, भाई और भेनों, जिन राज्जों के लाखों के साम प्राकृतिक खेती से जुड़ चुके हैं, उनके अनुभव उत्सा वर्दक है, गुजरात में प्राकृतिक खेती को लेकर हमने बहुत पहले प्रयाश शुरू कर दिये थे, आज गुजरात के अनेक हिस्सों में इसके सकारात्मक असर दिखने को मिल रहे हैं, इसी प्रकार हिमाचल प्रदेश में भी तेजी से इस खेती के प्रती आकर्शन बढ़ रहा है, मैं आज देश के हर राज्य से, हर राज्य सरकार से यह आगर करूंगा कि वो प्राकृतिक खेती को जन आंदोलन बनाने के लिए आगया आए, इस अमरित महुत्सों में हर पंचायत का कम से कम एक गाँ, जरूर प्राकृतिक खेती से जुड़े, यह प्रयास हम सब कर सकते हैं। और मैं किसान भाईयों को भी कहना चाहता हूँ, मैं यह नहीं कहता कि आपके अगर दो एकर भूमी हैं या पांच एकर भूमी हैं तो पूरी जमीन पर प्रयोग करो, आप थोड़ा खुद अनुभाव करो, चलिए उसमें एक छोटा हिस्सा लेलो, आदा खेत लेलो, एक चो साल में आप देरे देरे पूरे खेत में इस तरफ चले जाओगे, दाहरा बढ़ाते जाओगे, मेरा सभी निवेश सात्यों से भी आगर हैं कि यह समय और और प्राकृतिक खेती में इनके उत्पादों की प्रोसेसिंग में जम करके निवेश्टा समय है, इसके लिए देश म नहीं नहीं, बल्कि पुरे विश्व का बाजार हमारा इंतजार कर रहा है, हमें आने वाली संभावनाओं के लिए आज ही काम करना है, सात्यों इस अमरत काल में दुनिया के लिए फुर्स सिकुरिटी और प्रकृति से समनवय का बहतिन जबादान हमें भारत से देना है, क्लाइमेट चेंज समीट में मैंने दुनिया से लाइफ स्टाइल पर एंवार्मेंट याने लाइफ को ग्लोबल मिशन बनाने का आवान किया था, 21 वी सदी में इसका नेत्रूत भारत करने वाला है, भारत का किसान करने वाला है, इसलिए आईए, आईए आजाजी के अमरत म होचों में माभारती की धराक और आसानी खाद और कितना असर सोंते मुक्त कर्ये का संकल पले, दुनिया को स्वस्थ धरती, स्वस्थ जीवन का रास्ता दिखाएं, आज देश ने आत्म निर्भर भारत का सपना संजोया है, आत्म निर्भर भारत तभी बन सकता है, जब उस उसकी क्रिश्ची आत्मा निर्भर बढ़े, एक-एक किसान आत्मा निर्भर बने, और ऐसा तभी हो सकता है जब अप्राकृतिक खाद और दवाईयों के बदले, हम मा भारती की मिट्टी का संवर्दन, गोवर्धन से करे, प्राकृतिक तत्वों से करे, हर देश्वासी, हर चीज के हित में, हर जीव के हित में, प्राकृतिक खेती को हम जनांदोलन बनाएंगे, इसी विश्वास के साथ, मैं गुजरात सरकार का, गुजरात के मुख्यमंत्री जी का, उनकी पूरी टीम का, इस इनिशेटिव के लिए, पूरे गुजरात में इसको एक अंदोलन का रूप देने के लिए, और आज पूरे देश के किसानों को जोडने के लिए, मैं सम्मंदित सभी का, रुदय से बहुत-बहुत अभिननन करता हूं, बहुत-बहुत धन्यवाद.